गुड बाडिंग फ्रेंड्स यूट्यूब के इस डिलाइट अकडेमी चनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ गिरिश कुमार भाटी और ये है हमारा वीडियो नंबर फाइव मल्टिप्लिकेशन ऑफ डेसिमल्स आशा करता हूँ कि आपने इसके पहले के चार वीडियो जो हमारी बिजिक सिरीज चल रही है हूँ आपने देखे होंगे और सीखे होंगे तो चाहिए मिना टाइम वेस्ट किये हम अपने टॉपिक की और आगे बढ़ते हैं आज हम स्टार्ट करेंगे मल्टिप्लिकेशन ऑफ डेसिमल्स वीथ डेसिमल्स पहले के अब पहले इसके रूल्स सिख लेते हैं किसके रूल्स क्या है हम जैसे मल्टिप्लाइ कराते हैं वैसे ही मल्टिप्लाइ कराएंगे मगर एक बात का ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको पॉइंट है वो थोड़ा कंसिलर करके चलना पड़ेगा सबसे पहले मैं इस मल्टिप्लाइ को एक तरीके से लिख देता हूँ कैसे आप देख सकते हो 1.2 4.2 जैसे आप multiply करते हो वैसे आपने multiply कर दिया अब क्या करना है जिस तरीके से आप multiply करते हो वैसे ही multiply कराना है कोई changes नहीं है कुछ बच्चे पहले unit place लेते हैं multiply कराने में कुछ tense place लेते हैं मैं मेरे तरीके से करता हूँ मैं पहले 2 का 0 रख रहा हूँ यहाँ पर 4.2 जा 8.4 बन्जा 4 2 की बारी 2.2 जा 4.2 बन्जा 2 यहाँ पर कुछ नहीं है मैं 0 रख रहा हूँ अब हम इनका addition करेंगे 0 प्लस 4 4.8 प्लस 2 10,0 केरी गया 1 4 प्लस 1 5 अब क्या करना है यहाँ पर point के बाद में एक number था यहाँ पर point के बाद में एक number था मतलब यहाँ पर एक number है और यहाँ पर भी एक number है एक और एक दो तो हम क्या करेंगे answer में पिछे से दो number थोड़ कर point लगा देंगे तो यह अपका answer हुआ same आगे बढ़ेंगे 1.2 0.2 इसका मैं 0 रख रहा हूँ 0 to the 0 0 बन्जा 0 sorry 0 to the 0 होता है किसी भी number का multiply टाप 0 से करते हो तो answer 0 ही मिलेगे 2 to the 4 2 बन्जा 2 कुछ नहीं है मैं 0 रख रहा हूँ प्लस करेंगे 0 प्लस 4 4 0 प्लस 2 2 0 प्लस 0 0 point के बाद में one number था point के बाद में one number था यह one number point के बाद में यह number 1 प्लस 1 2 तो पीछे से आपको दो number छोड़ देने हैं और point लगा देना है कभी कभी क्या होता है कि वीडियो बनाते बनाते हमारा ध्यान कैमेरा में भी होता है और सम में भी होता है तो कभी कभी mistake हो जाती है तो हो सकता है वो हमारे consideration में ना आए तो अगर आपको समझ में आती है तो आपको उसको correct कर लेना है चले आके बढ़ते है 0.03 multiply 0.2 0 रखती है 0.03 जा 0 0.0 जा 0 0.0 जा 0 2.3 जा 6 2.0 जा 0 2.0 जा 0 0 प्लस 6 6 0 प्लस 0 0 0 प्लस 0 0 और यह 0 अब यहां पे देखो point के बाद में 1 2 मतलब 2 नमबर आ रहे है और point के बाद में 1 नमबर आ रहा है तो 2 प्लस 1 3 तो पीछे से आपको 3 नमबर छोड़ देने है 1, 2, 3 यह point आपका यहां पे लग जाएगा next 2.42 multiply 1.2 तो हम क्या करेंगे 2 का 0 रख दिया 1.2 जा 2 1.4 जा 4 1.2 जा 2 2 की बारी 2.2 जा 4 4.2 जा 8 2.2 जा 4 कुछ नहीं है 0 रख रहे हैं 0.4 जा 0 प्लस 4 4 8 प्लस 2 तैन 0 केरी गया 1 4 प्लस 4 जा 8 8 प्लस 1 9 0 प्लस 2 2 अभी पॉइंट के बाद में एक दो नमबर दे और पॉइंट के बाद में एक नमबर है तो 2 प्लस 1 3 पीछे से हम 3 नमबर छोड़ कर 0 लगा देंगे आसा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया है और हमने जो कॉंटेंट आपको दिया है वो आपको समझ में आया है और आपको साथ से अब से डिसीमल के निटिविकेशन आ जाएंगे आप नहीं बूलोगे तो आज के दिन के लिए इतना ही स्टे टून वी थाज और हमारे चनल को लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब भी कर लिजिए और बेल न आटिविकेशन को प्रेश कर लिए ताकि आने वाले सारे वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए थैंक यू सो मच स्टे टून वे थाज थैंक यू सो मच अगे